Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे channel English with Suraj पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वर्ड मीनिंग। तो आज के जो हमारे वर्ड है वह है Willingly. Willingly का मतलब क्या होता है आज के इस छोटे से video में हम जान लेंगे। उससे पहले कि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि एजुकेशन से सारे रिलेटेड video सबसे आप पहले आप तक पहुंच जाए। आइए इसके मीनिंग को जान लेते हैं और इसे सेंटेंस में किस तरह यूज करेंगे। Willingly, willingly का मतलब होता है अपनी मर्जी से। Willingly का मतलब होता है अपनी मर्जी से। आइए इसे सेंटेंस के माध्यम से और बेहतर तरीके से समझ लेते हैं और जान लेते हैं। यहाँ पहला सेंटेंस है I willingly fell into the canal. इसका hindi में मतलब होता है मैं अपनी मर्जी से नहर में गिर गया। अब जो हमारा दूसरा सेंटेंस है he willingly became a monk. इसका hindi में मतलब होता है वह अपनी मर्जी से साधु बन गया। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। जैसा कि पहला सेंटेंस आप देख सकते हैं, I willingly fell into the canal. Canal canal का मतलब होता है नहर। मैं अपनी मर्जी से नहर में गिर गया। जो दूसरा सेंटेंस है he willingly became a monk, वह अपनी मर्जी से साधु बन गया। तो इस तरह के जितने भी इससे रिलेटेड सेंटेंसेस है आप इस पर सेंटेंस और भी बना सकते हो और अपने English को बेहतर बना सकते हो। फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी नए वर्ड्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री और साथ ही साथ bell icon को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि हमारी एक भी video आपसे मिस ना हो।